हेलो बच्चों, क्या हाल है आपके? आज अपन इस वीडियो के अंदर ट्वेल्थ क्लास के सब्जेक्ट Biology का अध्ययन करेंगे। अध्ययन करने से पहले आपको मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ, आप वो ध्यान से सुनिए, समझिए। इलेवेंथ क्लास में आपने जनन के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा था। यहाँ अपन उसी टॉपिक से थोड़ा बढ़ा के पढ़ेंगे। इसके बारे में आपने पहले सजीवों के बारे में पढ़ा था, उनकी शारीरिक संरचना के बारे में पढ़ा था और जनन के बारे में पढ़ा था। इस बुक में आपके इन सभी टॉपिक को बहुत ज़्यादा ब्रॉड, बहुत ज़्यादा बड़ा करके समझाया गया है। इस किताब का जो लेसन नंबर एक है वो इलेवेंथ क्लास के समान ही केवल एक इंट्रोडक्शन का लेसन है, ठीक है। वही इंट्रोडक्शन जिसके बारे में हम ये डिटेल से पढ़ेंगे, वो इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे ही दिया है, ठीक है। जनन आप जानते हैं, जनन क्यों क्यों करा जाता है, पेड़ पौधे जीव जंतु जनन क्यों करते हैं, अपने समान संतान उत्पन्न करने के लिए, अपनी प्रजाति को आगे बढ़ाने के लिए, अपने वंश को बनाए रखने के लिए सभी जीव जनन करते हैं और पेड़ पौधे भी जनन करते हैं। जब पेड़ पौधे और जीव ऐसा करने में असमर्थ हो जाते हैं, यानी कि वो जनन नहीं कर पाते, किसी उसके कुछ कारण होते हैं, तो उनकी जनसंख्या कम होने लगती है और एक पल ऐसा आता है कि वो लुप्त होने के कगार पर आ जाते हैं। तो उस कंडीशन में उनके ऊपर ख़ास ध्यान दिया जाता है। पेड़ होते हैं तो काटने के लिए मना कर दिया जाता है, जंतु होता है तो उसको मारने के लिए मना कर दिया जाता है ताकि उसकी संख्या कम नहीं हो, ठीक है। तो यही सब लेसन लेसन नंबर एक में दे रखा है, इंट्रोडक्शन है, ठीक है। तो यहाँ हम थोड़े डिटेल में पढ़ने के लिए लेसन नंबर दो का अध्ययन करेंगे। इसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, ठीक है ना। पुष्पी पादप, पादप के आगे पुष्प इसलिए लगाया गया है क्योंकि पादपों में ही पुष्प ही वो संरचना होती है जिसमें जनन की सभी क्रियाएं होती हैं। वैसे तो जनन दो प्रकार का होता है पादपों में, एक अलैंगिक और एक लैंगिक। अलैंगिक में तो क्या होता है, पादप के किसी भी भाग से नया पौधा प्राप्त किया जाता है, जैसे कि जड़ से, टहनी से, तने से, पत्ती से, ठीक है ना। यानी कि पुष्प के अलावा पादप के वो सभी भाग जिनसे नया पौधा प्राप्त किया जाता है वो सब अलैंगिक जनन की श्रेणी में आते हैं।
लेकिन अपना टॉपिक है लैंगिक जनन। तो लैंगिक जनन के लिए पादप के अंदर कौन सा मुख्य अंग होता है? वो होता है पुष्प। पुष्प के बारे में आपने पहले भी पढ़ा है, यह हम और, और अच्छी तरह से पढ़ेंगे, ठीक है। पुष्प कैसे कहते हैं? पुष्प एक लैंगिक संरचना होती है जो पादप में कुछ टाइम के बाद उत्पन्न होते हैं और पुष्प की वजह से ही पादप जो है अपनी प्रजाति को आगे बढ़ा पाता है, क्योंकि पुष्प में ही जनन की क्रियाएं होती है, बीज बनते हैं और उस बीज से ही जब उसको ज़मीन में डाला जाता है तो वह अंकुरित होकर नया पौधा बनाता है, ठीक है। तो पुष्प पुष्प पादपों में पाई जाने वाली लैंगिक संरचना होती है। पादपों में लैंगिक जनन पुष्प द्वारा ही होता है। जनन करने के लिए पुष्प में नर जननांग और मादा जननांग पाए जाते हैं तथा इन जननांगों में नर युग्मक और मादा युग्मकों का निर्माण होता है। नर युग्मक परागकोश में बनते हैं और उन्हें क्या कहते हैं? पराग कण। इसी प्रकार से मादा युग्मक अंडाशय में बनते हैं, उसको बोलते हैं अंडाणु, ठीक है। तो इस लेसन में आगे पराग कोश की संरचना, परागकण की संरचना, अंडाशय की संरचना, अंडाणु की संरचना, ये कैसे मिलते हैं, उसको परागण कहते हैं, मिलने के बाद कौन सी क्रियाएं होती हैं, वो सारी बातें अपन इस लेसन में पढ़ेंगे। तो अपना पहला टॉपिक है इसके अंदर नर युग्मकोद्भिद का विकास, ठीक है। नर युग्मक, नर युग्मक क्या होते हैं? परागकण। ये कैसे विकसित होते हैं उसके बारे में ये आगे दे रखा है, ठीक है। परागकण की संरचना देखिए आप गौर से, आपको इसकी संरचना में, इसके चित्र में दो स्तर दिखाई दे रहे हैं। ये है बाहरी स्तर और ये है अंदर वाला स्तर, ठीक है। अंदर वाले स्तर में भी आपको कुछ भाग अलग से दिखाई दे रहे हैं अंदर की तरफ। देखो ये वाला, ये वाला, ये वाला, ठीक है ना। और इन्हीं भागों के ऊपर ये देखो आप, ये कैसा है, खुरदरा खुरदरा, और यहाँ पर आगे ये प्लेन है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर तो इसका आवरण है सख्त मोटा और यहाँ पर इसका आवरण है थोड़ा पतला। और ये वाले जो भाग आपको अलग से जो दिखाई दे रहे हैं इनको बोलते हैं जनन छिद्र। जो पराग नलिका बनती है, जब ये परागण द्वारा पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं और पराग नलिका बनाते हैं तो वो यहीं से ही निकलती है, ठीक है ना बच्चों। तो अपन सब इसके बारे में आगे डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो बस आप इसका ये देखिए, इसमें कुछ भाग है, एक खाली जगह रिक्तिका, ये बाहरी जो आवरण है इसको बोलते हैं बाह्य चोल, अंदर का जो आवरण है इसको बोलते हैं अंत्यचोल। और ये जो तीन भाग आपको दिखाई दे रहे हैं ये कहलाते हैं जनन छिद्र। ये तीन भाग द्विबीजपत्री, द्विबीजपत्री जो पादप होते हैं उसमें तीन होते हैं और एक बीजपत्री जो होता है उसमें एक होता है।
ठीक है ना? और बीच में आपको ये पूरे एक सेल्स है, इस वजह से इसके बीच में क्या है, एक केंद्रक। आगे ना समझ में आपको? इसी के बारे में अपन पढ़ेंगे यहाँ पर। ठीक है। परागकण क्या है? एक कोशिकी है, एक ही कोशिका है पूरी। एक केंद्र की है, एक केंद्रक है इसमें। अगुणित यानी कि इसके अंदर गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? आधी। जैसे कि मनुष्य के अंदर छियालीस गुणसूत्र होते हैं, आधे कितने होंगे? तेईस। तो जब तेईस कोशिका वाली जो, तेईस गुणसूत्र वाली जो कोशिका होगी वो क्या कहलाएगी? अगुणित। इसी प्रकार से ये जो भी पादप का परागकण होगा, चाहे वो मक्का का हो, चाहे वो गेहूँ का हो, सब में अलग अलग गुणसूत्र होते हैं। किसी में चौदह होते हैं, किसी में आठ होते हैं, किसी में छत्तीस होते हैं, किसी में छप्पन होते हैं, मतलब हमेशा सम संख्या में होते हैं। तो जब उसका आधे गुणसूत्र उस, उसमें उपस्थित होंगे तो वो क्या कहलाता है? अगुणित। और उसको एन द्वारा दर्शाते हैं। द्विगुणित को टू एन द्वारा दर्शाते हैं। गोल संरचना होती है, गोल है, जो दो आवरणों से बनी होती है। पहला है बाह्य आवरण, इसको बोलते हैं बाह्य चोल, ये बाहरी आवरण, और ये है अंत्य चोल, अंतर्ग आवरण। बाहरी आवरण सख्त होता है, इसमें खास पदार्थ पाया जाता है जिसका नाम है स्पोरोपोलेनिन। आप इस शब्द को जरूर याद कर लीजिएगा। एक नंबर के सवाल में अक्सर ये सवाल पूछा गया है कि बाह्य चोल, परागकण का बाह्य चोल में पाया जाने वाला पदार्थ का नाम बताइए, तो उसका नाम है स्पोरोपोलेनिन। ठीक है, बाह्य चोल के बारे में पढ़ेंगे। यह है खुरदरा मोटा आवरण है जो विशेष रासायनिक पदार्थ स्पोरोपोलेनिन का बना होता है। इस पदार्थ के कारण ही परागकण गहरे रंग के होते हैं तथा पराग कणों में प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है तथा ये लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। इसी आवरण की वजह से परागकण कई वर्षों तक, कई शताब्दियों तक भी जीवित रह सकते हैं। जब मिस्र की पिरामिड की धूल की जांच की गई थी तो उसमें 2000 साल पुराने परागकण पाए गए थे। जब उनको बोया गया तो वो वापिस वो उग गए, अंकुरित हो गए और उनमें से मतलब उनको जब काम में लिया गया तो वो यूज करने वाले कंडीशन में थे, खराब नहीं हुए थे वो। तो इनको इतने लंबे समय तक कौन बचा के रखता है? स्पोरोपोलेनिन। ठीक है ना। आ जाइए अब अंत्यचोल, जो अंदर का आवरण होता है। यह पतला कोमल झिल्ली से बना आवरण है जो पेक्टोसेल्यूलोस का बना होता है। इसमें भी देखो एक पदार्थ है पेक्टोसेल्यूलोस। वैसे तो ये सेल्यूलोस का ही एक भाग है और ज़्यादातर सभी कोशिकाओं के अंदर की जो पादप कोशिका होती है उनमें सेल्यूलोज होता ही है, तो इसलिए ये भी पेक्टोसेल्यूलोस का बना है, कोई इसमें नहीं बात। परागकण के कुछ स्थानों पर स्पोरोपोलेनिन का आवरण बहुत कम होता है। ठीक है ना, ये मैंने आपको बताया था कि देखो यहाँ पर कम है, स्पोरोपोलेनिन का आवरण बहुत कम होता है।
इन स्थानों को जनन छिद्र कहा जाता है। सामान्य रूप से द्विबीजपत्री परागकणों में तीन जनन छिद्र और एक बीजपत्री परागकण में एक जनन छिद्र पाया जाता है। इन्हीं जनन छिद्रों से पराग नलिका बनती है। देखिए ये चित्र में आपको दिखाई दे रही है ना, ये नलिका बननी, तो ये कहाँ से निकलती है? पराग नलिका से, इन जनन छिद्रों से। द्विबीजपत्री में एक, द्विबीजपत्री में तीन होते हैं और एक बीजपत्री में एक होता है। आ रहा है बच्चों समझ में आपको? फिर दोबारा देखिए, पुष्प पादप के नर जनना सॉरी जनन अंग होते हैं जिसमें नर जननांग और मादा जननांग दोनों पाए जाते हैं। कुछ, कुछ पादप ऐसे होते हैं जिनमें पुष्प केवल नर जननांग वाले होते हैं और कुछ पादप ऐसे होते हैं जिनमें पुष्प केवल मादा जननांग वाले होते हैं। उनको बोलते हैं एक लिंगी पादप, ठीक है ना। मगर ऐसे पौधे बहुत कम होते हैं, ज़्यादातर में द्विलिंगी ही पाए जाते हैं। द्विलिंगी का मतलब जिसमें दोनों लिंग होते हैं, नर जनन नर जननांग भी और मादा जननांग दोनों, ठीक है ना। तो नर जननांग को किसमें, नर जननांग में होता है परागकोश जिसमें परागकण बनते हैं, और मादा जननांग में होता है अंडाशय जिसमें अंडाणु बनता है। तो हम ये पहले नर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो इसमें पराग पराग को नर युग्मकोद्भिद का विकास में परागकण की संरचना पढ़ लिया आपने। दो भागों से बना है, बाहरी भाग बाह्य चोल जो पेक्टोसेल्यूलोज का बना होता है, इससे ये खराब होने से बहुत लंबे समय तक बचा रहता है, और अंत्य आवरण जो कि पेक्टोसेल्यूलोज का बना होता है, पतला होता है। इनसे तीन जनन छिद्र होते हैं, द्विबीजपत्री में एक बीज छिद्र में एक होता है, ठीक है ना। ये है परागकण, एक कोशिकी है, एक कोशिका है, एक केंद्र की, एक केंद्र के अगुणित गुणसूत्र की संख्या आदि होती है और गोल संरचना होती है, ठीक है। अब आप आ जाइए नर युग्मकोद्भिद, ठीक है। तो परागकण की संरचना अपन ने पढ़ ली। अब इसमें युग्मक युग्मकोद्भिद यानी कि जो युग्मक उसके अंदर जो केंद्रक है वो किस प्रकार से बनते हैं, पराग नलिका बनती है, इनका क्या होता है आगे उसके बारे में पढ़ेंगे अपन, ठीक है। आपको इसमें दिखाई दे रहा है संरचना स्टार्टिंग में ये परागकण है। जब तक ये किसी पुष्प के मादा जननांग पर नहीं पहुंचता ये ऐसे ही रहता है। परागण द्वारा, परागण जानते हैं, परागकणों का वर्तिकाग्र पर पहुंचना परागण कहलाता है। पराग कणों का वर्तिकाग्र पर पहुंचना परागण कहलाता है। तो जैसे ही ये परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं, इसमें विभाजन होता है, इसके अंदर विभाजन होता है, वो भी असमान, एक बड़ा और एक छोटा, ठीक है ना। केंद्रक का विभाजन हो जाता है, दोनों तरफ चले जाते हैं। ये जो बड़ी कोशिका होती है उसको बोलते हैं कायिक कोशिका, और जो छोटी होती है उसको बोलते हैं जनन कोशिका। कायिक कोशिका बड़ी है क्योंकि इसी भाग से क्या बनेगी, पराग नलिका। इसका काम तो खाली जननांग में जनन के समय आएगा, छोटा सा, इसलिए ये छोटा भाग है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं आगे तीसरी कंडीशन में, इस भाग से, यानी कि कायिक कोशिका से ये पराग नलिका बनना स्टार्ट हो गई। ठीक है, ये पूरी बन जाती है। ये जो केंद्रक है, ये इस पराग नलिका को बनाते बनाते ख़त्म हो जाता है, पूरा का पूरा यूज़ में आ जाता है, खर्च हो जाता है। ठीक है, फिर आप देख रहे हैं ये जनन कोशिका। इस जनन कोशिका का ये जो जनन केंद्रक है, इसमें भी विभाजन होता है और ये दो केंद्रक बन जाते हैं। ठीक है तो ध्यान रखिएगा, हर परागकण में दो केंद्रक होते हैं, जो इसी पराग नलिका द्वारा मादा के नर जननांग में, मादा जननांग में पहुँचते हैं। ठीक है ना, देखो ये दो नर युग्मक कहते हैं इनको। ये वही अंत्यचोल, ये बाह्य चोल, ये पराग नलिका और ये दो केंद्रक नर युग्मक। ठीक है ना, तो दो स्टेज में, दो कंडीशन में, दो चरणों में इसका विकास को समझ सकते हैं। नर युग्मकोद्भिद का विकास दो चरणों में होता है। प्रथम चरण यह परागकण से पहले की अवस्था है, सॉरी, इस चरण में परागकण तेजी से वृद्धि करता है। इसमें समसूत्री विभाजन होता है, जिससे दो असमान कोशिकाओं, दो असमान आकार की कोशिकाएँ बन जाती है। समसूत्री का मतलब होता है जितने भी इसमें गुणसूत्र हैं, जैसे कि मान लीजिए, ध्यान रखना हमेशा जब द्विगुणित होता है तो समसंख्या होती है। जैसे मान लीजिए चौदह गुणसूत्र थे, तो अगुणित होते समय कितने रह गए? सात। अब अगर दोबारा विभाजन होगा अगला तो वो अर्धसूत्री तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सात के आधे आधे तो गुणसूत्र हो ही नहीं सकते, साढ़े तीन साढ़े तीन नहीं होते। तो इसलिए ये समसूत्री होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, गुणसूत्रों की संख्या जो भी कोशिका बनती है विभाजन के बाद, उन दोनों में गुणसूत्रों की संख्या समान रहती है। जैसे कि सात सात ही आएगी, इसलिए इसको समसूत्री बोलते हैं। कोशिकाएँ असमान आकार की बनती है, बट बड़े आकार की कोशिका कायिक कोशिका और छोटे आकार की कोशिका को जनन कोशिका कहते हैं। कायिक कोशिका द्वारा परागण के बाद पराग नलिका का निर्माण होता है तथा जनन कोशिका से केंद्रकों द्वारा नर युग्मक का निर्माण होता है। ठीक है ना, यह अपन समझ लिया, अभी चित्र को समझा समझते। दूसरा चरण, यह परागण के बाद की अवस्था होती है। ठीक है ना, ये पहले की है, ये बाद की है। इस अवस्था में कायिक कोशिका जनन कोशिका छिद्र से, जनन छिद्र से बाहर निकलकर पराग नलिका का निर्माण करती है। पराग नलिका के निर्माण के बाद कायिक कोशिका का केंद्रक नष्ट हो जाता है तथा जनन कोशिका का केंद्रक पराग नलिका में आकर समसूत्री विभाजन द्वारा दो भागों में बढ़ जाता है। इस प्रकार दो नर युग्मक का निर्माण होता है। इस प्रकार बनी संपूर्ण संरचना नर युग्मकोद्भिद कहलाती है। आगे ये बता आपके समझ में अच्छी तरह से।
एक बार और देख लीजिए। नर युग्मकोद्भिद, यानी कि ये लास्ट में जो जो आपको दिखाई दे रहे हैं दो नर युग्मक, ये किस प्रकार बनते हैं? दो चरणों में होती है, एक होती है परागण से पहले की और एक होती है परागण के बाद की। परागण मतलब पराग कणों का वर्तिकाग्र पर पहुंचना, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि ये दो स्टेज तो होती है बाद की और ये दो स्टेज होती है पहले की। तो प्रथम चरण में क्या होता है, ये परागकण होता है, इसमें समसूत्री विभाजन होता है जिससे दो असमान आकार की कोशिका बनती है, बड़ी कोशिका कायिक कोशिका, छोटी कोशिका को जनन कोशिका कहते हैं, ठीक है ना। फिर जब ये परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं, फिर दूसरा चरण स्टार्ट होता है। पराग नलिका की जो कायिक कोशिका होती है उससे पराग नलिका बनती है और इसका केंद्रक जो है इसको बनाने में खर्च हो जाता है। लास्ट में जो जनन कोशिका होती है इसके केंद्रक में विभाजन होता है, समसूत्री विभाजन, जिससे दो नर केंद्रक बनते हैं और वो दोनों नर केंद्रक क्या कहलाते हैं, नर युग्मक, जो इस पराग नलिका से होते हुए वर्तिकाग्र पर, वर्तिकाग्र से वर्तिका में होते हुए अंडाशय में पहुंच जाते हैं। ये अपन अभी आगे, आगे के लेसन में इसका बारे में पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। अब अपन बात करते हैं लघु बीजाणुधानी, ठीक है। अपन ने पढ़ लिया है परागकण क्या है, उसकी संरचना, पराग नलिका कैसे बनती है। अब आगे का टॉपिक है पुंकेसर, मतलब ये जो परागकण हैं इनको बनाने वाला स्थान, इनको बनाने वाला चेंबर, इनको बनाने वाली धानी को क्या कहते हैं, पुंकेसर। छोटे आकार की होती है इसलिए इसको क्या बोलते हैं, लघु बीजाणुधानी, ठीक है ना बच्चों। तो पुष्प में उपस्थित पुंकेसर नर जननांग होते हैं। ये दो भागों से मिलकर बना होता है, पुतंतु और परागकोश, ठीक है। मैं आपको इसका चित्र बताता हूँ, देखिए बच्चों, आपने पुष्प में इस, इस प्रकार की संरचना देखी होगी। ये आपकी बुक का ही चित्र है। देखिए आपने पुष्प में इस प्रकार की संरचना, ये यहाँ पर कुछ पुष्प के भाग होते हैं, ये जो हिस्सा होता है ये परागकोश से जुड़ा हुआ होता है। तो यहाँ से ये निकलता है लंबा सा, और इसके बिल्कुल शीर्ष भाग पर आप एक चौड़ी संरचना देखेंगे, ठीक है। तो ये जो लंबा सा भाग है इसको बोलते हैं तंतु, पुतंतु भी बोलते हैं। और ये जो चौड़ी चौड़ा चौड़ा भाग दिख रहा है आपको, ये कहलाता है परागकोश। इसी में बनते हैं परागकण। इसी को आपको जैसे मान लीजिए इसको बीच में से काट कर इसको बीच में से काट के अगर अपन देखें तो ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए आप, इसमें एक धानी में दो कोष्ठ है, ठीक है? एक धानी में दो कोष्ठ दिखाई दे रहा है आपको, एक कोष्ठ ये रहा, एक कोष्ठ ये रहा, एक कोष है, एक कोष ये, तो चार कोष है इसके अंदर। इन्हीं को बोलते हैं पराग कोश। ये जब परिपक्व हो जाता है तो ये इसमें थोड़ी सी दरार चल जाती है और ये फटने लगते हैं। इन फटे हुए भागों में से आप कुछ जो कण समान संरचना आपको दिखाई दे रही है, यही क्या कहलाते हैं? पराग कण। ठीक है, आ गया ना आपको समझ में? तो परागकोश दो भागों से मिलकर बना हुआ है, पुतंतु और परागकोश। अब इसके बारे में अपन अगले टॉपिक में पढ़ेंगे, पहले इसके बारे में अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं। देखिए बच्चों, पुतंतु यह लंबी धागे नुमा संरचना होती है जो परागकोश से परागकोश को पुष्प से जोड़े रखती है तथा पराग कोश तक पोषक पदार्थ पहुंचाती है। ठीक है ना, इसके जरिए ही पुष्प से जो पोषक पदार्थ आते हैं वो परागकोश तक पहुंचते हैं और बनने वाले जो परागकण हैं उनको वृद्धि करने के लिए प्रेरित करते हैं, उनका पोषण करते हैं। दूसरा है परागकोश। पुतंतु से, पुतंतु के शीर्ष पर पाई जाने वाली घुंडीनुमा संरचना परागकोश कहलाती है। यह दो पालियों से मिलकर बना होता है जो संयोजी ऊतक द्वारा आपस में जुड़ी रहती है। प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, अभी दिखाया था मैंने आपको, चार कोष्ठ थे, तथा कुल एक परागकोश में चार कोष्ठ होते हैं। प्रत्येक कोष्ठ लघु बीजाणु धानी कहलाती है। इसमें ही पराग कणों का निर्माण होता है। ठीक है ना, तो ज़्यादातर जो पुष्प होते हैं उनके जो परागकोश होते हैं वो चार कोष्ठीय ही होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनके अंदर एक कोश में एक ही पाली होती है, यानी कि आपको जो दोनों तरफ दो भाग दिखाई दे रहे हैं वो एक एक ही होते हैं, उसमें दो दो नहीं होते। तो वो कौन से होते हैं? मालवेसी कुल के भिंडी और कपास में, स्पेशल बात है ये, मालवेसी कुल के भिंडी और कपास में एक पाली में एक ही कोष्ठ होता है तथा कुल दो कोष्ठ होते हैं। ठीक है, आप अपन इन परागकोश की संरचना के बारे में पढ़ेंगे। परागकोश की संरचना, परागकोश की संरचना तथा परिवर्धन दो भागों में विभक्त किया गया है। ठीक है ना, इसको समझने के लिए इसको आप अच्छी तरह समझ जाए, इसलिए इसको दो भागों में बांटा गया है ताकि आपके समझ में आ जाए। पहली है परागकोश भित्ति, ये चारों तरफ का आवरण, ये वाला, ये चारों तरफ का आवरण, ये ये सब परागकोश भित्ति। और दूसरा है बीजाणु जनन ऊतक, ये इस भाग में आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसको अपन अगर और जूम करके देखें तो ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये सब ये इस तरीके से होते हैं, इसमें चार लेयर होती है।
और इन चार लेयर के अंदर बीच में जाके पराग कण बन, पराग कण बनते हैं। तो इन पराग कणों को बनाने के लिए जो ये चारों तरफ़ ऊतक हैं, जिनमें विभाजन होता रहता है और पोषण होता रहता है और उन परागकणों को बनाते रहते हैं, इनको ही क्या बोलते हैं? बीजाणु जनन ऊतक। ठीक है? तो इसमें अपन पहला पढ़ेंगे पराग कोश भित्ति। ये जो भित्ति है आप इसके चारों तरफ़ आवरण, ये वाला, एक, दो, तीन, चार, ये चार भाग, चारों ओर भित्ति का आवरण चार परतों की बनी होती है। सबसे बाहरी परत का नाम है बाह्य त्वचा, ठीक है? अंतस्थ त्वचा भी बोलते हैं। अंतस्थ त्वचा, ना ना ही अंत्य त्वचा, ध्यान रखना आप। अंतस्थ त्वचा और एक अंतस्थ मतलब अंतिम अंतिम वाली, सबसे बाहर वाली, इसलिए बाह्य त्वचा आप आप ये वाला नाम याद रखिए, ये ज़्यादा इजी यह सबसे बाहरी परत होती है, जिसका मुख्य कार्य पराग कोश की सुरक्षा करना होता है। यह एक स्तरीय होती है, ठीक है? बाहर का आवरण है, कुछ खास काम नहीं है मतलब पराग कणों के निर्माण में कुछ खास काम नहीं है, लेकिन बाहर से सुरक्षा देता है, ठीक है ना? दूसरा है अंतस्थीसियम, यानी कि आप समझ सकते हैं अंतस्थ त्वचा के जस्ट नीचे की जो त्वचा होती है, वो सॉरी बाह्य त्वचा के ठीक नीचे की त्वचा अंत्यस्थीसियम कहलाता है। इसका एक हिंदी में भी नाम होता है, अंत्यस्थीसियम हिंदी का नाम है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं हाइपोडर्मिस। बाह्य त्वचा के नीचे एक स्तरीय परत होती है। इसकी कोशिकाएँ आर्द्रताग्राही तथा सेल्यूलोज युक्त होती है। आर्द्रताग्राही का मतलब है जो पानी को अवशोषित करे, यानी अगर वायुमंडल में पानी है तो ये कोशिकाएँ उस पानी को अवशोषित कर लेंगी और परागकणों के निर्माण में उस पानी को ये दे देंगी, यानी इनका काम है पोषण की पूर्ति में अपना सहयोग देना, ठीक है ना। दूसरा है सेल्यूलोज युक्त, मतलब इसमें सेल्यूलोज भी होता है, जीवित होती है। तीसरा स्तर होता है मध्य स्तर। यह एक से तीन परतों की बनी होती है जो बीजाणु जनन ऊतकों को पोषण प्रदान करती है तथा स्वयं नष्ट हो जाती है। समझ में आया आपको? तीन परतें होती हैं। जैसे जैसे परागकोश परिपक्व होता जाता है, ये जो लेयर होती है ये एक एक करके अपने अपना पोषण सब कुछ इन परागकणों को दे, देती जाती है और नष्ट होती जाती है। और जब तक परागकोश पूरी तरीके से परिपक्व हो जाता है, तीनों परतें बिल्कुल समाप्त हो जाती है, खत्म हो जाती है। चौथा है टेपिटम, बहुत खास स्तर। इस पर कई बार सवाल पूछ लिया गया है कि टेपिटम स्तर क्या है, ठीक है ना। तो पराग कोश के चारों तरफ जो भित्ति है उसका सबसे भीतरी आवरण है।
विशिष्ट कोशिकाओं की बनी होती है परत। इसकी कोशिकाएँ बड़ी लंबी बहुकेंद्र की प्रकार की होती है, यानी कि इसमें एक से ज़्यादा केंद्रक भी होते हैं। इसके काम बहुत सारे हैं इस वाले स्तर के। देखो, पहला काम, बीजाणु जनन ऊतक या कोशिकाओं को पोषण प्रदान करना। ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये वाले टेपिटम, ये जिसमें डॉट डॉट लगे हुए हैं, ठीक है ना। ये बाह्य जनन, बाह्य त्वचा, ये अंतस्थ त्वचा, ये मध्य स्तर और ये टेपिटम, फिर इसके अंदर ये बीजाणु जनन ऊतक। दूसरा काम, इसके द्वारा I A A indole acetic acid, I A A indole acetic acid जैसे हार्मोनों का स्रावण होता है, ठीक है। इंडोल एसिटिक एसिड एक वृद्धि वृद्धि हार्मोन है जो वृद्धि के लिए प्रेरित करता है हर चीज को, ध्यान रखिएगा आप। ये एक प्रकार का ऑक्सीन हार्मोन का टाइप है जो पादप की वृद्धि में काम करता है। तो परागकोश परागकोश की वृद्धि के लिए ये हार्मोन बहुत ज़रूरी है। इसकी कोशिकाओं से यूबिस कणों का स्रावण होता है। ध्यान रखिए आप, इस पर सवाल आ चुका है, पिछले कुछ सालों में आया था। यूबिस कण कहाँ पाए जाते हैं, सवाल ये था। तो कहाँ पाए जाते हैं ये? टेपिटम स्तर में यूबिस कण। तो इसकी कोशिकाओं में यूबिस कणों का स्रावण होता है जिस जिस जिन जिनमें स्पोरोपोलेनिन होता है। याद आया आपको स्पोरोपोलेनिन क्या चीज़ है? पराग कण के जो बाहरी बाह्य चोल में जो पदार्थ पाया जाता है वो अभी बताया था मैंने आपको, स्पोरोपोलेनिन, जिससे परागकण बहुत लंबे समय तक समाप्त खराब नहीं होते हैं। तो वो स्पोरोपोलेनिन कहाँ बनता है? इन यूबिस कणों में। यह परागकणों के बाह्य चोल का निर्माण करता है। आगे आपके समझ में परागकोश की भित्ति, परागकोश की संरचना पर पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे दो भागों में बांटा है, परागकोश भित्ति और बीजाणु जनन ऊतक। तो परागकोश भित्ति चार स्तर की बनी होती है। सबसे बाहरी स्तर बाह्य त्वचा एक स्तर का ही बना होता है। फिर उसके बाद अंदर की त्वचा उसके अंदर की, ये भी एक स्तर की बनी होती है, आधा तक गहराई होती है। दूसरा है मध्यजन स्तर, तीन स्तर, एक से तीन तक स्तर होते हैं इसमें। अपने आप को परागकणों के निर्माण में अपने आप को स्वयं अपना योगदान देकर नष्ट हो जाते हैं, पोषण दे देते हैं उनको। और फिर चौथे नंबर पर आता है टेपिटम स्तर, बहुत खास, जो परागकणों का बाह्य चोल बनाता है, बहुत मजबूत, उसको मजबूती देता है, ठीक है नहीं, इसके काम है। दूसरा है बीजाणु जनन ऊतक, वो अंदर के ऊतक जिनसे परागकण बनेंगे उन ऊतकों को बोला जाता है बीजाणु जनन ऊतक। परागकोश भित्ति से घिरा हुआ केंद्रकीय कोशिकाओं का कोशिकाओं का आवरण बीजाणु जनन ऊतक कहलाता है। इसकी कोशिकाएँ अर्धसूत्री विभाजन द्वारा लघु बीजाणुओं का निर्माण करती है। एक कोशिका में एक कोशिका से चार लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है, यानी कि इसमें लगातार अर्धसूत्री विभाजन होता रहता है और बहुत सारे ऊतक बनते रहते हैं जो सभी किसमें बदल जाते हैं लास्ट में परागकणों में, ठीक है।
तो अपन इसको एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। आज के लिए इतना काफ़ी है, बहुत हो गया। आप इसको अब रिटर्न अपने कॉपी में नोट कीजिएगा, इसको समझिएगा। कुछ सवाल में आपके समझ में नहीं आता है तो मुझे बताइएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा, ठीक है ना। तो एक बार और रिवीजन में अपन पूरा का पूरा देख लेते हैं शुरू से। सबसे पहले आता है पुष्प। पुष्प में नर युग्मक, मादा युग्मक, नर जननांग, मादा जननांग। नर जननांग में सबसे पहले परागकण की संरचना, दो भाग होते हैं, बाह्य जनन स्तर, अंतर्जनन स्तर। जन तीन जनन छिद्र होते हैं बीजपत्री में, एक बीजपत्री में एक होता है, एक कोशिका होती है, ठीक है। एक कोशिका एक केंद्र की अगुणित गुणसूत्र संख्या की भी आधी होती है इसमें, ठीक है। बाह्य चोल स्पोरोपोलेनिन का बना होता है, अंत्य चोल पेक्टोसेलुलोज का बना होता है। फिर इसकी संरचना किस प्रकार बनते हैं ये नर युग्मक उद्भिद, ये दो इनको दो चरणों में बांटा गया है। एक तो चरण होता है परागण से पहले और एक होता है परागण के बाद। तो जब तक परागण नहीं होता, यानी कि वर्तिका पर नहीं पहुंचता, जब तक ये इसमें समसूत्री विभाजन होता है, दो कोशिका बनती है, बड़ी कोशिका कायिक कोशिका, छोटी कोशिका को जनन कोशिका कहते हैं। फिर जब ये किसी परागण पर, परागण द्वारा वर्तिका पर पहुंच जाते हैं, तब कायिक कोशिका से पराग नलिका बनती है और जनन कोशिका की केंद्रक का विभाजन होता है और दो नर युग्मक यानी कि दो नर केंद्रक बनते हैं। आगे बात समझ में। उसके बाद पुकेंसर दो भागों से मिलकर बना होता है। एक संरचना होती है जिसमें नर युग्मक यानी कि परागण परागकण बनते हैं। पुतंतु और परागकोश। पुतंतु धागेनुमा लंबी संरचना होती है जो पुष्प को पुष्प के नीचे से परागकोश पुष्पासन से जुड़ी होती है और इसके शीर्ष भाग पर परागकोश स्थित होता है। परागकोश दो कोष्ठ की दो पाली वाली संरचना होती है। प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, यानी कि एक परागकोश में चार कोष्ठ होते हैं। लेकिन मालवेसी कुल में भिंडी और कपास में केवल एक पाली में एक ही कोष्ठ होता है, यानी कुल दो कोष्ठ होते हैं। परागकोश की संरचना। परागकोश की संरचना को दो भागों से मिलकर बना हम मान सकते हैं। पहला है परागकोश की भित्ति और दूसरा है बीजाणुजनन ऊतक। भित्ति में ये चार लेयर है, जिसको सबसे बाहरी को बोलते हैं बाह्य त्वचा, एक स्तर की बनी होती है। इसके बाद अंत्यस्थ त्वचा, ये भी एक स्तर की बनी होती है, आर्द्रता ग्राही होती है। तीसरी, चौथी, पांचवी हम मान सकते हैं मध्य जनन स्तर की, ये भी पोषण प्रदान करके स्वयं नष्ट हो जाता है। उसके बाद चौथा स्तर होता है टेपिटम स्तर, बहुत खास स्तर जिसमें यूबिस कण पाए जाते हैं और ये यूबिस कण स्पोरोपोलेनिन बनाते हैं और ये स्पोरोपोलेनिन परागकण का बाह्य चोल बनाता है। उसके बाद ये बीजाणुजनन ऊतक, परागकोश भित्ति से घिरा हुआ कोश केंद्र की कोशिकाओं का आवरण बीजाणुजनन ऊतक कहलाता है। इसमें अनेक अर्धसूत्री विभाजन होते रहते हैं जिससे कि बहुत सारे लघु बीजाणुओं का निर्माण होता रहता है और ये सभी लघु बीजाणु परिपक्व होकर क्या बनाते हैं, परागकण। ये भी सवाल बनता है, एक कोशिका से चार लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। याद रखिएगा, नर जननांग में एक कोशिका से चार लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है, जंतुओं में भी ऐसा ही होता है। ठीक है बच्चों, तो इसके आगे का अपन अब कल पढ़ेंगे। अगर आपकी कुछ समझ में नहीं आता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you.
दिख रहे हैं आपको? बाहरी स्तर, अंत स्तर, मध्य जनन स्तर और ये टेपिटम स्तर और ये बीजाणुजनन ऊतक। ये देखिए, एक कोष्ठ में ये एक पाली है पूरी, इस एक पाली में दो कोष्ठ दिखाई दे रहे हैं आपको, चेम्बर। ये भी एक पाली है, इसमें दो कोष्ठ दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। टोटल चार कोष्ठ होते हैं। ठीक है बच्चों, इस चित्र को भी आप नोट कर लीजिएगा। ओके बच्चों, थैंक यू.